Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो व्यूअर्स, इस रीडिंग में देखा जा रहा है कि आप जिस किसी भी पर्सन के साथ डील कर रहे हैं, आप इनके साथ अभी किसी भी मोड़ पर आकर क्यों ना खड़े हो गए हो, सिचुएशंस आप दोनों के दरमियान अभी कोई भी क्यों ना बनी हुई हो, लेकिन इस दौरान ये पर्सन सुबह से लेकर आपको लेकर क्या कुछ याद करते भी है या नहीं, क्या याद कर रहे हैं, क्या इनकी सोच बन रही है, उस चीज़ को व्यूअर्स मैं इस रीडिंग में कवर कर रही हूँ, ठीक है। लेकिन उससे पहले व्यूअर्स, अगर आप पहली बार मुझसे इस रीडिंग के माध्यम से जुड़े हैं, जुड़ रहे हैं, लेकिन स्टिल अभी तक आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस नहीं करा, तो जल्दी से जाकर व्यूअर्स सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। एंड उसके अलावा कोई मुझसे कमेंट बॉक्स में यहाँ पर ये बोल रहा था कि हमने सब्सक्राइब कर रखा है लेकिन स्टिल नोटिफिकेशन हमारे पास अभी भी नहीं पहुँच रहे हैं। तो देखिएगा, आपको मैं WhatsApp का एक लिंक दे दूंगी। मैंने एक WhatsApp पर ग्रुप बना रखा है एंड उस पर मैं सभी वीडियोस के लिंक फॉरवर्ड करती हूँ। तो बाई चांस आपके पास वो नहीं, वहाँ नहीं आ रहे हैं, यूट्यूब पर आपको नोटिफिकेशंस नहीं मिल रहे, तो उस WhatsApp group के थ्रू आपको मिल जाएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट वो WhatsApp group है एंड मैं वहाँ पे उसके लिंक को मैं पिन कर दूंगी फर्स्ट कमेंट में, ठीक है। तो आप चाहें तो उस उसको ज्वाइन कर सकते हैं। बैक टू द रीडिंग, आपको ध्यान रखना है कि व्यूअर्स ये जो भी रीडिंग होगी वो जनरल और एक कलेक्टिव होगी, तो अपने आप को आपको ज़बरदस्ती हर बात में फिट नहीं करना, बजाय अपने आप को हर बात में ज़बरदस्ती फिट करने के आपको औरों के लिए छोड़ना होगा। रीडिंग का मैं कोई क्राइटेरिया नहीं बनाऊंगी, कोई भी देख सकता है, आप मैरिड हो, अनमैरिड, लड़का लड़की, कोई भी देख सकता है। इवन एक टाइमलेस रीडिंग होगी, तो जब भी आपके सामने आएगी आप बेझिझक होकर इसको देख सकेंगे। तो फोकस बना लीजिएगा अपने पार्टनर के ऊपर। मैं देख रही हूँ सबसे पहले मॉर्निंग की इनकी एनर्जीज, इनके स्टेट ऑफ माइंड को गाइड कीजिए, बताइए मॉर्निंग में व्यूअर्स के पर्सन किस एनर्जी, किस स्टेट ऑफ माइंड में है, डिवाइन गाइड कीजिए। Patience, man holding a coin, blossoming in abundance, the temple path, fourth chakra, archangel, refer. So viewers, मैं सबसे पहले आपको कुछ नंबर्स, कुछ मंथ्स बता देती हूँ, क्योंकि मैं जब टैरो से कार्ड्स निकालूंगी तब आपको राशियाँ बताऊंगी। यहाँ पे आपका 16, 7, 43, 3, 12, 38, 11 एंड 2। मंथ की बात मैं अगर आपसे करूँ तो यहाँ पे आपका जुलाई, मार्च, दिसंबर, नवंबर एंड आपका फरवरी। ये मुझे कुछ मंथ्स एंड कुछ नंबर्स आपके लिए खास बनते हुए दिखे जो आपसे अपने पर्सन के माध्यम से जुड़े हुए हो सकते हैं।
देखिएगा व्यूअर्स, यहाँ पे दिल के मामले में आपके पर्सन की ये एनर्जी या ये स्टेट ऑफ माइंड बना हुआ है। इन्हें ये लग रहा है कि अब ये किसी को भी अपने आप को हर्ट होने नहीं देंगे और इसी रीज़न के चलते इन्होंने अपने दिल को पूरी तरह से बंद करके रख रखा है। यानी कि अब अपनी ज़िंदगी के जो भी फैसले हैं या जो भी ये कर रहे हैं ना अपने आज में, ये सभी चीज़ें अपने दिमाग से कर रहे हैं, ना कि दिल से। किसी लेवल पर तो इन्होंने अपने दिल को बंद कर रखा है और किसी पॉइंट पर ये भी कह सकते हो कि दिल इनका यहाँ पर ब्लॉक हुआ हुआ है। फिर वो ब्लॉक जो भी करा गया है वो इनके खुद के माध्यम से करा गया हो, उसे बार-बार, बार-बार इग्नोर करके या किसी और के इन्फ्लुएंस में आकर ये दिल इनका ब्लॉक हुआ हो। लेकिन अल्टीमेटली ये चीज़ें यहाँ पर क्लियरली हैं कि ये पर्सन अपनी ज़िंदगी के जो भी फैसले ले रहे हैं सिर्फ और सिर्फ दिमाग के बेस पर ले रहे हैं, जबकि यहाँ पर दिल इनका कुछ और कह रहा है और दिमाग यहाँ पर जो कह रहा है वो सबसे ज़्यादा बोल रहा है इन्हें इंतज़ार करने के लिए। यहाँ पर इस इंसान ने खुद के हिस्से भी इंतज़ार लिख रखा है और आपके हिस्से भी इंतज़ार लिख रखा है या आपको भी इन्होंने इंतज़ार के हवाले सौंप रखा है। कुछ ऐसा यहाँ पर है जो इन्हें लगता है कि अगर ये वक्त के हिसाब से करेंगे तो इनके फेवर में चीज़ें होंगी, या फिर अगर वक्त पर सौंप दी जाएंगी या पेशेंस करा जाएगा तो उसका फल जो होगा वो मीठा यही खाएंगे। तो कुछ ऐसा है, मैं कुछ लोगों के केस में एग्जाम्पल देना चाहूँगी, सभी लोगों पर फिट तो नहीं होगा लेकिन उससे आपको आइडिया होगा कि आपको कैसे रिलेट करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप दोनों के दरमियान कोर्ट कचहरी चल रही है तो इन्हें भी पता है उस कोर्ट कचहरी से या उस वहाँ पर कोर्ट में किसी तरह का कोई कंक्लूजन नहीं मिलेगा, किसी तरह से कोई निर्णय वहाँ से नहीं मिलेगा। लेकिन इन्होंने वो कोर्ट कचहरी में चीज़ें इसीलिए डाल रखी हैं कि कोई तो यहाँ पर टूटेगा, किसी का तो सब्र यहाँ पर टूटेगा एंड जिसका भी सब्र टूटेगा अल्टीमेटली उससे दूसरे की यहाँ पर जीत होगी। और इस इंसान को पता है कहीं ना कहीं दिमाग से इस चीज़ को कैलकुलेट कर पा रहे हैं कि सब्र आपका पहले टूटेगा या पेशेंस आप पहले यहाँ पर तोड़ोगे, क्योंकि ये चीज़ें ये पर्सन जान पाए, आप में इन्होंने समझा, कैलकुलेट करा कि जो पेशेंस लेवल कमज़ोर है, वीक है, वो आपका है। ठीक है। सो यहाँ पर आपके पर्सन ने अपने दिल पर ताला इसीलिए लगा रखा है या लोगों के थ्रू ही क्यों ना सही इनके दिल को इसीलिए ब्लॉक करा गया है जिससे ये सब्र कर पाएं। आपका पेशेंस लेवल इसीलिए वीक पड़ रहा है क्योंकि आपका दिल यहाँ पर ब्लॉक नहीं है, आप भावनाओं में बहकर चीज़ों को देख रहे हो। आपके पर्सन इसी रीज़न के चलते अपने मैक्सिमम फोकस को अपने पैसे में, अपनी स्टेबिलिटी में, अपनी ज़िंदगी में अबेंडेंस पाने में, ब्लॉसम्स पाने में ज़्यादा लगा रहे हैं। मुझे ऐसे भी चांसेस दिख रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि इन सभी चीज़ों के चलते इन्होंने अपने आप को स्पिरिचुअल वर्ल्ड से दूर कर लिया, भगवान, पूजा पाठ से इन्होंने दूर कर लिया, नहीं। ये सभी चीज़ें भी यहाँ पर एग्जिस्ट हो रही हैं। फिर चाहे इनके परिवार वाले कर रहे हों, ये कर रहे हों, लेकिन हाँ, जहाँ पर ये हैं वहाँ का आसपास के माहौल में मुझे ये स्पिरिचुअलिटी दिखाई दे रही है। ये ये इसका ऑरा काफ़ी ज़्यादा है। अगर ये कर रहे हैं तो ये नॉर्मल लेवल पर है और अगर इनके आसपास कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये उस लेवल पर है जिससे आपके पर्सन दिल की जगह दिमाग से डिसीजंस ले और उसी तरह से चीज़ें यहाँ पर हो, यानी कि इनका पेशेंस लेवल यहाँ पर ना टूटे। तो अल्टीमेटली चीज़ें आपके खिलाफ करी गई हैं, ये चीज़ें तो इन पांच कार्ड्स के थ्रू दिख रही हैं। और मॉर्निंग की एनर्जीज में ये दिख रहा है कि ये पर्सन अपने दिल पर ताला लगाकर कहीं ना कहीं अपने सब्र को और ज़्यादा इन्हेंस कर रहे हैं और ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं। मॉर्निंग में ये पर्सन टेम्पल भी गए हैं, इन्हें कहीं ना कहीं ये चीज़ें समझाई गई हैं या ये उन चीज़ों को देखो नेगेटिव वे में नहीं ले रहे हैं, ये इन चीज़ों को उस वे में ले रहे हैं कि भगवान के यहाँ देर है अंधेर नहीं है। चीज़ें इनके फेवर में होंगी, इनके हिसाब से होंगी, क्योंकि उस भगवान के यहाँ जिस भी गॉड को आप मानते हो उनके यहाँ देर है अंधेर नहीं है। तो अपने पेशेंस लेवल को आपके पार्टनर ने बहुत टाइटली पकड़ रखा है, इसी रीज़न के चलते चीज़ें च्युइंगम की तरह ज़्यादा खिंच रही हैं। इन्हें लग रहा है आज भले चीज़ें इनके फेवर में नहीं हो रही, इनके हिसाब से नहीं हो रही, लेकिन भगवान को ये मानते हैं या उनको मानने लगे हैं तो ज़रूर से वो इन्हें निराश नहीं करेंगे। ठीक है, सो वो मुझे स्थिति बनती हुई दिखी है। मैं टैरो से देखती हूँ कि इनके पीछे इनका क्या मकसद है, क्या चीज़ें यहाँ पर मेन है। देखो एक और चीज़ मैं आपसे कहूँगी व्यूअर्स कि हर रीडिंग हर किसी के लिए नहीं होती है। आपको यहाँ पर नंबर्स, राशियाँ, मंथ्स ये बताया जाता है, थोड़ा सा आपको पास्ट के बारे में भी बताया जाता है। तो हर किसी के लिए हर रीडिंग नहीं है। आपको ना ये चीज़ें अपने आप से देखनी है क्योंकि ये आप पर बीती हैं, किसी और पर नहीं बीती हैं। तो किसी और की सिचुएशन में अपने आप को फिट मत कीजिएगा। हर एक की सिचुएशंस क्योंकि अलग-अलग होती है और वो कैसे पता चलेगा, सुनकर ही पता चलेगा, और कोई उसका शॉर्टकट नहीं है। अगर आप शॉर्टकट के चक्कर में पड़ोगे ना, कुछ हासिल नहीं होगा। ये चीज़ें आपको समझनी है। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए और बताइए पेशेंस को लेकर मेरे व्यूअर्स के पर्सन के मन में सुबह से लेकर अब तक क्या चीज़ें चल रही हैं। स्पिरिट गाइड, डिवाइन गाइड कीजिए, पेशेंस को क्लैरिफाई कीजिए और बताइए इस मामले में व्यूअर्स के पर्सन के मन में, इनके दिल में क्या कुछ है।
Five of wands and temperance. ठीक है, तो देखिएगा यहाँ पे व्यूअर्स आपका लियो और सैजिटेरियस ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग में मुझे दिखाई दिया। एरीज भी यहाँ पर है वैसे। नंबर फाइव यानी कि मई मंथ मुझे आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता हुआ व्यूअर्स दिखाई दिया। देखिएगा एक चीज़ मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि आप दोनों के कनेक्शन के बीच में एक पर्सन नहीं है, ये सिर्फ आप ही दोनों की लड़ाई नहीं है। आप दोनों के दरमियान जो भी लड़ाई हुई है उसके पीछे की वजह कोई और है, कुछ और लोग हैं और उसी रीज़न के चलते यहाँ पर भिड़ आप गए, लड़ आप रहे हो, या हो सकता है अब यहाँ पर चीज़ें उस वे में जा रही हैं जहाँ पे आपका परिवार और इनका परिवार लड़ रहा है अपने अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए, अपने अपने ईगो को बचाने के लिए। यहाँ पर सिचुएशंस डेफिनेटली काफ़ी कॉम्प्लिकेट बन गई है, टेंस भरी है यहाँ पर और काफ़ी ज़्यादा ईगो ही यहाँ पर क्लैश ज़्यादा हो रहे हैं। इनकी ये सोच बनी हुई है कि ये यहाँ पर अगर सब्र करेंगे ना तो हो सकता है चीज़ें सही हो जाएं, बीच का रास्ता कुछ दिख जाए। जैसे कि एक होता है कि अभी तो यहाँ पर लाठी डंडे चल रहे हैं और ये बीच का रास्ता उस वे में देखना चाह रहे हैं कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, और उसके लिए कहीं ना कहीं इन्हें यहाँ पर सब्र तो करना पड़ेगा। कोई ना कोई यहाँ पर थकेगा, हारेगा और उस वे में चीज़ें यहाँ पर बैलेंस में आएंगी। तो ये पर्सन डेफिनेटली, इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि आपके पार्टनर ने अपने आप को वेटिंग मोड पर डाल रखा है, चीज़ों को वक्त के हाथों पे इन्होंने ज़्यादा सौंप रखा है। जो चीज़ें हो रही हैं, हो रही हैं, क्योंकि इन्हें पता है इसका कहीं तो अंत होगा, कहीं तो जाकर इन चीज़ों का आउटकम निकलेगा। अगर अब ये इसमें इन्वॉल्व होते हैं, घुसते हैं, तो चीज़ें और मेसी हो जाएंगी। किसी पॉइंट पर मुझे ये चीज़ें दिख रही हैं कि हाँ, आपके पर्सन ना बजाय एफर्ट्स डालने के, एक्शंस डालने के, अपने आप को डिफेंड कर रहे हैं, ये मकसद है इनका, या फिर ये वही सोच लेकर बैठे हैं कि वक्त जो है सारे जख्म हर देता है, भर देता है, और यही वक्त यहाँ पर आप दोनों के परिवारों के बीच में जो भी मन मुटाव है उन्हें भी भर देगा, ख़त्म कर देगा, या हर थक हार कर दोनों यहाँ पर बैठ जाएंगे। या आप स्पेशली जो मेरे व्यूअर्स की साइड से जो चीज़ें हो रही हैं ना, वो यहाँ पर अल्टीमेटली थक हार कर बैठ ही जाएंगी। तो इन सभी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, इन सभी चीज़ों को एज अ मकसद लेकर चलते हुए ये पर्सन रह रहे हैं मैक्सिमम टाइम। तभी यहाँ पर इस इंसान ने अपने दिल को ब्लॉक करा सबसे पहले, क्योंकि इन्हें पता है कि अगर ये दिल को ब्लॉक नहीं करेंगे तो या तो ये आपके लिए सेंसिटिव हो जाएंगे या फिर अपने परिवार के लिए ये पिघल जाएंगे। और वही चीज़ें लेकर इस इंसान ने एक let go करने वाला फंडा अपना रखा है। तो मैं अगर कहूँ तो सीधे शब्दों में बड़ा ही इमैच्योर बिहेवियर यहाँ पर है। देखिए कई बार चीज़ें होती हैं कि करनी भी पड़ जाती हैं जब आपको कोई रिजल्ट नहीं दिख रहा होता, तो वो चीज़ें अब इनके साथ यहाँ पर हैं व्यूअर्स।
ठीक है? वो सोच इन्होंने अपनी यहाँ पर बना रखी है। इनके पीछे का मतलब ये पर्सन ज़्यादा ढूंढ रहे हैं। मैन होल्डिंग अ कॉइन को लेकर व्यूअर्स के पर्सन की सुबह से लेकर अब तक की क्या फीलिंग्स बनी हुई हैं, स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए। मैन होल्डिंग अ कॉइन को लेकर डेथ, सिक्स ऑफ वैंड्स। तो यहाँ पे आपका स्कॉर्पियो और लियो ये काफी स्ट्रॉन्ग में दिखा। देखो इनको ना ये चीजें लगने लगी हैं कि जिसके पास पैसा है, जिसके पास स्टेबिलिटी है, जीत उसके हिस्से है या वैल्यू उसकी ज़्यादा है। जिसके पास पैसा नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है ना, उसके हिस्से सिर्फ और सिर्फ हार है और किसी तरह की ग्रोथ उसकी ज़िंदगी में नहीं है। तो वो मुझे एक सोच इनकी यहाँ पर एग्जिस्ट होती हुई दिख रही है, जिसके चलते यहाँ पर ये पर्सन पैसों के पीछे ज़्यादा भाग रहे हैं, उसमें अपनी जीत देख रहे हैं या फिर वहाँ पर अपनी ज़िंदगी में अपनी किस्मत को चक-, चमकाने में ये पर्सन ज़्यादा लगे हुए हैं। इनको लग रहा है कि अगर आपसे जुड़ा हुआ रिश्ता यहाँ पर ख़त्म हुआ तो कहीं ना कहीं ज़िंदगी में बदलाव आने का रास्ता सिर्फ मात्र वही है कि अपनी, अ, वैल्यू पर, अपने पैसों पर, अपनी ग्रोथ पर वर्क करें। हो सकता है फाइनेंशियली वे में पहले ये पर्सन इतना नहीं कमाते थे, आप पर किसी ना किसी पॉइंट पर ये डिपेंड थे, ठीक है, या फाइनेंशियली वे में यहाँ पर किसी तरह का नुकसान इन्हें हो रहा था उस पॉइंट पर जब यहाँ पर चीज़ें ख़त्म हुई, जब आप दोनों के बीच में रिश्ता ख़त्म हुआ। लेकिन अब इनको ना इन ख़त्म हुई हुई चीज़ों की वजह से ये चीज़ें समझ में आ रही है कि जिसके पास पैसा है उसी के पास जीत है, उसी की जीत है। और इसी रीज़न के चलते ये पर्सन अपनी ज़िंदगी में वो पैसा अचीव करने में, उसमें अपनी किस्मत चमकाने में ज़्यादा फोकस्ड है, ना कि यहाँ पर इन्वॉल्व होने के, यहाँ पर अपनी एनर्जी देने के। तो इनका लाइफ का एक्सपीरियंस जो भी आपके साथ रहा वो इन्हें ये तो दे गया कि भाई जीत उसी के हिस्से है, लोग उसी को पूजते हैं। किसी के पास पैसा है ना तो लोग उसकी हाँ में हाँ मिलाते हैं। तो वो सोच इनकी यहाँ पर बनी हुई है और इसी रीज़न के चलते आपके पर्सन सुबह से लेकर अब तक अपनी जीत के पीछे, अपने रिवॉर्ड के पीछे ज़्यादा भाग रहे हैं, ठीक है। ब्लॉसमिंग अबंडेंस मेरे व्यूअर्स के पर्सन अब किसमें देख रहे हैं सुबह से लेकर अब तक? स्पिरिट गाइड डिवाइन गाइड कीजिए और बताइए। Nine of swords and seven of swords, Gemini, Libra and Aquarius, Mithun, Tula and Kumbh राशि। देखो ऐसे भी चांसेस दिख रहे हैं कि अपनी ज़िंदगी में पैसा, अबंडेंस ये सब पाने के लिए ना इस इंसान ने बहुत सारे गलत रास्ते चुने। इन्होंने बहुत सारे रिश्तों को ख़त्म करा। बहुत सारे रिश्तों में इन्होंने चीट दी, दगा दी, उनको लेकर डिसऑनेस्टी इन्होंने दिखाई, शॉर्टकट इन्होंने लिए, रिश्तों से ये पर्सन भागे, फ्रॉड इन्होंने करा, चालाकियाँ इन्होंने करी अपनी ज़िंदगी में, ताकि ये वो ब्लॉसम्स, वो अबेंडेंस पा सकें जो इन्हें अपनी ज़िंदगी में मिसिंग नज़र आ रही है। लेकिन वही चीज़ें मैं आपको भी बताती हूँ व्यूअर्स कि देखो, शॉर्टकट जो भी इंसान लेता है ना, वो अपनी ज़िंदगी में सबसे बड़ी भूल करता है। अगर आप वेट लूज़ करने के लिए दवाइयाँ लोगे तो अल्टीमेटली उससे वेट लूज़ तो नहीं होगा, हाँ आपको सौ तरह के की बीमारी ज़रूर से लग जाएगी। तो वेट लूज़ करने का भी अपना तरीका है, एक अपना वक्त आपको देना है। लेकिन आपके पार्टनर के साथ वही चीज़ें हैं, हर चीज़ को शॉर्टकट तरीके से करने की चाह जो भी इन्होंने ली है ना, उन सभी चीज़ों को लेकर यहाँ पर इन्हें सिर्फ और सिर्फ धोखा मिला है, ये ठगे गए हैं, या फिर उन सभी चीज़ों को लेकर जितना ये इन्हें नुकसान मिला है, उन्हीं की वजह से ये डर में है, डिप्रेशन में है, ठीक है, उन्हीं की वजह से ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा होपलेस हो रहे हैं। तो वो मुझे स्थिति आपके पार्टनर की यहाँ पर बनती हुई दिख रही है। सुबह से लेकर मतलब एक एंजाइटी इन्हें है। तो किसी पॉइंट पर इनका पैसों के पीछे भागने के पीछे का कारण भी ये है, या वो जीत ये उसमें देख भी इसीलिए रहे हैं क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि जिसके पास पैसा है उसी को जीत मिली। मतलब जब इनके पास नहीं है तभी तो इन्हें ये चीज़ें लगती हैं, तभी तो ये ये ऐसा महसूस कर रहे हैं। तो वो स्थिति मुझे आपके पार्टनर की यहाँ पर बनती हुई दिखी है। तो इनका सारा फोकस यहाँ पर ब्लॉसम्स और अबेंडेंस के पीछे भागने का सिर्फ मात्र रीज़न यही बन रहा है, क्योंकि लाइफ के एक्सपीरियंस ने इन्हें धोखे तो दिए हैं, इन्हें धोखा तो मिला है, ठीक है। टेंपल पाथ को लेकर व्यूअर्स के पर्सन की सुबह से लेकर अब तक की फीलिंग्स को बताइए। स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए टेंपल पाथ को लेकर। The moon and ace of pentacles and overall energy again वो वेटिंग मोड पे जो जहाँ से शुरुआत हुई थी। देखिएगा व्यूअर्स, यहाँ पे आपका पाइसेस एंड आपका अर्थ एलिमेंट यानी कि टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि है। बेसिकली आपके पर्सन को एक भ्रम तो पूरी तरह से चिपक गया है या पूरी तरह से इनके सर पर सवार हो गया है कि जो भी पैसे से खुशियाँ खरीदी जा सकती है वो किसी भी तरह से नहीं खरीदी जा सकती। इस भ्रम को तो इस इंसान ने इस लेवल पर अपने आप से चिपका लिया है जिसके चलते इस इंसान को कुछ और नहीं दिख रहा। अभी भी मैं वही चीज़ें देख पा रही हूँ कि ये पर्सन ना, जो इन्हें डर होता है, इन्हें एंजाइटी जो भी फील होती है, जो भी डिप्रेस्ड ये होते हैं, उन सभी चीज़ों को ख़त्म करने का रास्ता इस इंसान को बस पैसा दिखता है, अबेंडेंस दिखती है, ठीक है? और उसको पाने के लिए अगर इन्हें भगवान के, यूनिवर्स के, डिवाइन के दरवाजे खटखटाने पड़ते हैं, स्पिरिचुअल वर्ल्ड से जुड़ना पड़ता है, उस रास्ते पे चलना पड़ता है, तो ये वो भी चलने के लिए तैयार हैं। तो मैं आपसे बस इतना ज़रूर से कहूँगी कि देखिएगा इस इंसान ने अपना फोकस ना सुबह से लेकर अब तक तो स्पेशली बिल्कुल डाइवर्ट कर रखा है पैसों में ग्रोथ, सक्सेस, कामयाबी इस वे में देखने के लिए और आपसे जुड़े हुए रिश्ते को पूरी तरह से वेटिंग मोड में इस इन्होंने डाल रखा है। इन्हें ये चीज़ें लग रही हैं कि ये जो रिश्ता है वो अपने आप से ठीक होगा। इसमें ये जितना ज़्यादा अपनी तरफ से चीज़ें करेंगे ना, उतना गंदगी होगी, उतने कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, उतना चीज़ें खराब होंगी। तो अपने दिल पर इन्होंने पत्थर रखकर अपने दिमाग को कहीं न कहीं फाइनेंशियली ग्रोथ में, कैरियर में ज़्यादा इन्वॉल्व कर रखा है। और ये चांसेस हैं या तो पहले इनके पास पैसा नहीं था जब ये आपके साथ थे, आप पर ये डिपेंड थे, या पहले भी था और अब भी ये वही चीज़ें कर रहे हैं। ठीक है, सो वो मुझे इनकी एनर्जीज आज की दिखाई दी है। मैं देख रही हूँ इस एनर्जी के साथ आपसे कहने की क्या इच्छाएं इनकी उठ रही हैं, इनके मैसेजेस देखते हैं। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए और बताइए व्यूअर्स के पर्सन इन सभी चीज़ों को लेकर अब व्यूअर्स से कहना क्या चाह रहे हैं। स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए व्यूअर्स के पर्सन के मैसेजेस दीजिए। I still remember the day we met first. तो इन्हें ना ऐसा नहीं है कि आपसे जुड़ी हुई यादें भी याद नहीं आ रही हैं, लेकिन वही चीज़ें हैं ना कि इस इंसान की तो एक अलग ही दुनिया चल रही है, ये एक अलग ही दुनिया में बैठे हैं, ठीक है? आपसे कहना चाह रहे हैं कि इन्हें आज भी वो दिन याद है जब आप लोग फर्स्ट टाइम एक दूसरे से मिले थे। I know we have a soul connection. इन्हें लगता है कि आप दोनों का जो भी रिश्ता है वो सोल लेवल पर है, सोल लेवल पर आप दोनों जुड़े हुए हो और अगर आप सोल लेवल पर जुड़े हुए हो तो आप मिलोगे, आप दोनों एक दूसरे से दूर होकर भी मिलोगे। उस चीज़ को लेकर ये पर्सन अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं, या ये कह सकती हो अगर किस्मत में लिखा है मिलना तो मिल जाएंगे, नहीं लिखा है मिलना तो नहीं मिलेंगे। वो फंडा लेकर ये पर्सन बैठे हैं। I want to show our power of unity to the world. कहना चाह रहे हैं कि ये तो यही चाहते हैं कि भाई ये अपनी जो भी प्यार है ना हम दोनों के दरमियान, वो फिर से मिलेगा, फिर से जुड़ेगा और पूरी दुनिया को ये चीज़ें दिखाएंगे। I am fed up with your complaining nature. हो सकता है एक पॉइंट पर आकर आपने ना इनसे काफ़ी चीज़ों को लेकर कंप्लेन करी हो, काफ़ी डिमांड करी हो और ये पर्सन उस वक्त पे इतना फेड अप हो गए कि अल्टीमेटली इन्होंने ये रास्ता चुन लिया। तो ये आपसे ही कहना चाह रहे हैं। हालांकि इन सब चीज़ों के चलते ऐसा नहीं है कि आपके साथ रिकंसिलेशन नहीं चाहते हैं, लेकिन इनका जो पैटर्न है, इनका जो तरीका है, वो बड़ा अटपटा, बड़ा ही फालतू का मुझे दिखाई दे रहा है। ये मैं आपसे ज़रूर से कहूँगी क्योंकि ऐसे रिश्ते नहीं बनते या ऐसे रिश्ते नहीं चलते हैं। चलिए, मैं जैसे कि आपको पता है मॉर्निंग की रीडिंग में अक्सर मैं गाइडेंस के कार्ड्स देखती हूँ। देखिएगा एक और चीज़ मैं ज़रूर से कहूँगी व्यूअर्स कि आप लोगों को कॉल करने के लिए मैंने नहीं बोला है, आप लोग कॉल नहीं करेंगे। जो भी आपको इंक्वायरी, जो भी आपको जानकारी चाहिए, आप WhatsApp पे मैसेज करेंगे। कॉल बिल्कुल भी अलाउड नहीं है मेरी साइड से, ठीक है। चलिए मैं देख रही हूँ आपके लिए गाइडेंस के कार्ड्स। आपको क्या करना चाहिए इस इंसान की इस फालतू की सोच को देखकर। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए और बताइए व्यूअर्स के पर्सन के लिए गाइडेंस के कार्ड्स और दीजिए और बताइए spirit guide please, divine guide कीजिए। मिरर, रेन ड्रॉप्स, होमवर्ड। देखो आपसे ना ये बोला जा रहा है सबसे पहली चीज़, अगर ये पर्सन खुद से आपकी तरफ आते हैं तो बिल्कुल भी उस वक्त पे तो नहीं चूकना है कि इन्हें आप मौका ना दो। उस वक्त पे आप अपने घमंड में, अपने गुस्से में बैठे रहो और इन्हें उस वक्त पे मौका ना दो और फिर बाद में परेशान हो। तो उस वक्त तो आपको मौका देना है, लेकिन अपनी तरफ से आपको यहाँ पर अभी उसी तरह से चीज़ों को ठंडा होकर खाना है जिस तरह से ये बैठे हैं। उसके साथ ये भी बोला जा रहा है कि इतने वक्त ऐसा नहीं है कि अपना अपना वक्त आप बर्बाद करो, अपने उस वक्त को यूँ ही जाने दो। इतने वक्त में आपको अपने अंदर भी बहुत सारे चेंजेस लेकर आने हैं, जैसे आपके पर्सन यही चीज़ें कर रहे हैं। ये तो बेसिकली चाहते ही हैं कि आपका सब्र टूटे और आप इनकी तरफ बढ़ो, लेकिन यहाँ पर इनके आपके सब्र टूटने के बाद भी चीज़ें अगर आपके फेवर में होती तो आप उस सब्र को तोड़कर इनकी तरफ बढ़ भी जाते, लेकिन अभी मुझे सिचुएशन ना आपके बढ़ने पर भी आपके फेवर में जाती हुई इतनी नहीं दिख रही है। इसीलिए एज अ गाइडेंस मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि इतने वक्त आप अपने ऊपर ज़्यादा ध्यान दें, अपने आप को खुश रखने की हर वो कोशिश करें जो आप कर सकते हैं। और अगर आपको अपनी बॉडी पर, अपने फिजिकल लुक्स पर ध्यान देने के लिए देना है तो आपको वो देने के लिए बोला जा रहा है। अपने आप को डेट पर लेकर जाइए, अपने आप को ओवरऑल आपको खुश रखने के लिए बोला जा रहा है। ठीक है व्यूअर्स, तो ये आपके लिए आज के इस रीडिंग में एज अ गाइडेंस दी गई है। I hope आपको मैं इस रीडिंग के माध्यम से थोड़ी बहुत क्लैरिटी दे पाई, आप कनेक्ट कर पाए अपने आप को इस रीडिंग से। अगर आपको इस रीडिंग के माध्यम से मैं थोड़ी बहुत भी क्लैरिटी दे पाई, आप कनेक्ट कर पाए, लेकिन स्टिल आपने अभी तक लाइक, क्लेम एंड ग्रेटिट्यूड नहीं दिया तो आप कर दीजिएगा। चैनल पर आप पहली बार मुझे से इस रीडिंग के माध्यम से जुड़े जुड़ रहे हैं, लेकिन स्टिल अभी तक सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस नहीं करा तो आप कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी आपके लिए नई रीडिंग लेकर आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर से पहुँचे। आज के लिए बस इतना ही व्यूअर्स, मिलती हूँ मैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में। Okay, bye bye.